आप देखना शुरू कर चुके हैं महाखबर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं हमें सब्सक्राइब करें बिल आइकन को दबाएं ताकि आप तक पहुँचती रहें सारी खबरें बिहार के गया शहर से कुछ ही दूरी पर भस्मकूट परवत परस्तित शक्तिपीट मा मंगला गौरी मंदिर पर सुबह से ही भगतों का ताता लग जाता है मान्यता है कि यहां मासती का वक्ष अस्थल गिरा था जिस कारण यह शक्ति पीट पालन हार पीट या पालन पीट के रूप में प्रसिद्ध है पौरानिक ग्रंतों के मताबिक भगवान भोले शंकर जब अपनी पतनी सती का जला हुआ शरीर लेकर तीनों लोकों में उद्विग्न भोकर घूम रहे थे तो श्रिष्टी को बचाने के लिए भगवान विश्णू ने मासती के शरीर को अपने सुदर्सन चक्र से काटा था इसी क्रम में मासती के शरीर के टुकडे देश के विभिन अस्थानों पर गिरे थे जिसे बाद में शक्ति पीट के रूप में जाना गया इन्ही अस्थानों पर गिरे हुए टुकडे में अस्तन का एक टुकडा गया के भस्मकूट परवत पर गिरा है मंगला गौरी शक्तिपीट के पुजारी लखन बाबा और लाल बाबा कहते हैं कि इस परवत को भस्मकूट परवत कहते हैं शक्ति पीट को असम के काम रूप स्थित मा कामक्या देवी शक्ति पीट के समान माना जाता है कलिका पुरान के अनुशार गयाक में सती का अस्तन मंडल भस्मकूट परवत के उपर गिरा जो बाद में पत्थर बन गया इसी प्रस्तमई स्तन मंडल में मंगलागौरी मानित निवास करती हैं जो मनुष शिला का असपर्ष करते हैं वो अमरत्यों को प्राप्त कर ब्रह्मलोक में निवास करते हैं इस सक्तिपीट की विशेषता यह है कि मनुसे अपने जीवन काल में ही अपना सुराद कर्म यहां संपादित कर सकता है मान्यता है कि इस मंदिर में आकर जो भी सच्चे मन से मा की पूजा अर्चना करता है मा उस भक्त पर खुश होकर उसकी मनुकामना पोर्ण करती है ऐसी मान्यता है कि यहां पूजा करने वाले किसी भी भक्त को मा मंगला खाले हाथ नहीं भेजती इस मंदिर में साल भर सधालों की भीड लगी रहती है यहां गर्व ग्रीह में ऐसे तो काफी अंधेरा रहता है परन्तु यहां वर्षों से एक दीई प्रज्वलित है कहा जाता है कि यह दीपक कभी नहीं पूजता इस मंदिर में सिर्फ यहां के ही नहीं बलकि विदेशों से भी आकर लोग मा मंगला गौरी की पूजा अर्चना करते हैं मा मंगला गौरी मंदिर में पूजा करने के लिए शद्धालों को सौ से ज़्यादा सेड़ी चड़ कर ऊपर जाना पड़ता है मंदिर के एक अन्य पुजारी संजय गिरी बताते हैं कि इस मंदिर का उले पद पुरान, वायो पुरान, अगनि पुरान और अन्य लेखों में मिलता है तांतरिक कारियों के लिए भी इस मंदिर में प्रमुखता से लोग आते हैं हिंदू संप्रदाय में इस मंदिर में शक्ति का वास माना जाता है इस मंदिर में उपा शक्ति पीठ भी है जिसे भगवान शीव के शरीर का हिस्सा माना जाता है शक्ति पोशक के प्रतीक को एक स्तन के रूप में पूजा जाता है मंदिर के गर्व ग्रिह में देवी की प्रतिमा रखी हुई है यहां भव्य नकाशी बनी हुई है मंदिर के सामने वाले भाग में एक मंडप बना हुआ है मंदिर परिशर में भगवान शिव और महिशा सुर की प्रतीमा, मर्दिनी के मूर्ती, देवी दुरगा के मूर्ती और दक्षिना काली की मूर्ती भी विराजमान है यहां कई और मंदिर भी हैं यहां नौरात में प्रतिदिन भक्तों की भीर जुटती है परन्तु महास्टमी वरत के दिन यहां बड़ी संक्या में मा के भग पहुचते हैं आपको ये वडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्षिन में जाकर ज़रूर बताएं जादा से जादा शेयर करें सब्सक्राइब करें बने रहें महाखबर के साथ